Hello everyone, welcome back to our channel. मैं ज्योति शर्मा आज के इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगी John Milton की एक पोएम जो है On his blindness. इसे Sonnet 19 के नाम से भी जाना जाता है और ये जो सोनेट है, इस सोनेट की वेरी फर्स्ट लाइन से भी इसको जानते हैं, जो है when I consider how my light is spent. तो इस वीडियो में हम सबसे पहले John Milton के बारे में ही जानेंगे। John Milton की जो सोनेट है ना, ये ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट पर बेस्ड है। तो हम सबसे पहले जानेंगे उनकी blindness के बारे में। ओके, देन हम जानेंगे वो एज ए प्यूरिटन पोइट भी फेमस थे। हाँ, उनको प्यूरिटन पोइट भी माना जाता है। तो वो भी थोड़ा सा समझेंगे कि क्यों माना जाता है, क्योंकि हमें करनी है एग्ज़ाम की तैयारी और एग्ज़ाम में एग्जामिनर हमसे कुछ भी पूछ सकता है। तो इनसे रिलेटेड यानी John Milton से रिलेटेड कोई भी पॉइंट हमें छोड़ना नहीं है। तो उनकी blindness के बारे में पहले जानेंगे, फिर वो as a Puritan poet famous हैं तो उसके बारे में थोड़ा समझेंगे। देन हम समझेंगे हमारी पोम का मेन जो थीम है वो कि क्या थीम है, ताकि पोम हमें इजीली समझ में आए। और सोनेट है तो 14 लाइंस की ही है, ज़्यादा बड़ी है ही नहीं, बहुत ईजी है, आराम से समझ में आ जाएगी। पोम का थीम समझकर फिर देखेंगे कि पोम की स्टाइल क्या है, किस स्टाइल में लिखी गई है। देन हम देखेंगे कि हमें इससे क्या मैसेज मिल रहा है। ठीक है, तो इस वीडियो के अंदर हम ये स्टेप बाय स्टेप समझने वाले हैं। तो वीडियो पर लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए और चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमें मोटिवेशन मिल सके और ज़्यादा मेहनत करने का मोटिवेशन जो है वो आपके सब्सक्राइब करने पर ही हमें मिलता है। चलिए स्टार्ट करते हैं John Milton के हम लाइफ स्पेन से। तो देखिए इनका जो लाइफ स्पेन है वो है 1608 से लेकर और 1674 के बीच का लाइफ स्पेन। आप जानते ही हैं जीवन काल, it means birth in 1608 and death in 1674। अब अगर सेंचुरी की बात की जाए तो हम कहेंगे कि ये सेवनटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करते हैं। ओके, सेवनटीन्थ सेंचुरी से बिलोंग करते हैं। अब हम बात करेंगे John Milton की कि वो किस तरीके के कवि हैं। हाँ, line by line हम देखते हैं। एक कुछ मेन मेन पॉइंट्स हमने बनाए हैं आपके लिए ताकि आपको ध्यान में रहे जब आप पढ़ें तो कि John Milton किस तरह के पोइट हैं वो आप देख लीजिए। मिल्टन जो है ना वो एक तरह से आप ये कह सकते हैं कि अक्षरों के धनी थे, मतलब शब्दों के, मतलब ज्ञान का भंडार था उनके पास में, शब्दों का बहुत अच्छे से उनको प्रयोग करना आता था। वो एक सिविल सर्वेंट के रूप में भी फेमस हुए थे, क्योंकि इंग्लैंड के अंदर क्या हुआ था, इंग्लैंड में ना पहले किंग चार्ल्स फर्स्ट थे और उनकी हत्या कर दी गई थी, उनका मर्डर कर दिया गया था। और उनका मर्डर कर देने के बाद में 1649 से हाँ, और लगभग 1616 तक, हाँ 1649 से 1660 तक वहाँ क्या हुआ था, कॉमनवेल्थ स्टार्ट था, कॉमनवेल्थ चल रहा था, यानी गणतंत्र चल रहा था। और उस ड्यूरेशन के अंदर इन्होंने एज ए सिविल सर्वेंट अपनी सर्विस दी थी। तो ये वहाँ पर इस रूप में भी फेमस हुए थे। मीन्स, अ, इंटरनेशनल कोई मुद्दे होते थे जो उनके लिए लेटर्स वगैरह लिखना, ये सब मिल्टन किया करते थे, यानी सरकारी सेवा में थे ये, ठीक है। तो बहुत ही इंटेलिजेंट पर्सनैलिटी थे। अब मिल्टन का है ना 1652 में क्या हुआ कि ये कहा जाता है, अगर क्रिटिक्स की बात की जाए या जो भी लर्नेड पर्सनैलिटी हुई हैं उनकी बात की जाए, तो लोग बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा पढ़ाई करने की वजह से, बहुत ज़्यादा राइटिंग का काम करने की वजह से इनको blindness हो गई थी। धीरे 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 इनकी जो आंखों की रोशनी है वो चली गई थी। 1652 के अंदर इनकी आंखों की रोशनी जो है वो पूरी तरीके से चली गई, यानी दोनों आंखों की रोशनी खत्म हो गई थी इनकी। और फिर भी इन्होंने क्या किया कि इन्होंने अपनी राइटिंग नहीं छोड़ी, खुद नहीं लिखते थे, खुद डिक्टेट करा करते थे, लेकिन इनके फ्रेंड्स, इनकी जो बेटी थी वो लिखा करती थी। मिल्टन के लिए कहा जाता है कि ये इंग्लैंड के बहुत ही पॉपुलर, बहुत ही महान कवियों में से एक थे। फिर सबसे ज़्यादा जो इनका नोटेबल वर्क है, मीन्स जिसके लिए इनको हमेशा जाना जाता है, और मैं ऐसा कहना चाहूँगी कि मतलब जनरेशन जब तक रहेंगी, मीन्स जब तक, आ, english literature पढ़ा जाएगा, जब तक आप ये समझिए कि english literature एग्जिस्टेंस में रहेगा, तब तक इन्हें पैराडाइज लॉस्ट के लिए तो बहुत ही अच्छे से जाना जाएगा। क्योंकि पैराडाइज लॉस्ट जो है वो एक एपिक है, एक महाकाव्य है। इसके अंदर इन्होंने मतलब जो लिखा, एक बार हम लोग जो इसको कर लेते हैं, उसके बाद में एक बार हम पैराडाइज लॉस्ट के ऊपर ही पूरा एक वीडियो बनाएंगे ताकि हम आपको उसको अच्छे से समझा सकें। क्योंकि पैराडाइज लॉस्ट जो है ना एक मेमोरेबल वर्क है John Milton का। आप इसे पढ़ेंगे तो आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपने अपने आप को जान लिया कि कैसे आपका बर्थ हुआ, कैसे आपको जन्म मिला, किस तरीके से पहले सृष्टि में क्या था क्या नहीं था। पैराडाइज लॉस्ट में सब कुछ लिखा है। तो इनको पैराडाइज लॉस्ट के लिए सबसे ज़्यादा जाना जाता है। और भी इनके बहुत सारे वर्क्स हैं जिन जो बहुत जाने माने हैं, जिनके कुछ नाम हमने यहाँ पे, अ, डाले हैं, जैसे कि पैराडाइज रिगेन्ड है, मीन्स पहले तो पैराडाइज लॉस्ट लिखा इन्होंने कि स्वर्ग खो गया, देन पैराडाइज रिगेन्ड लिखा कि स्वर्ग वापस प्राप्त हो गया, पुनः प्राप्त हो गया। फिर इनकी और भी हैं, लैकिडस है, कैमस है, On his blindness, बहुत सारी हैं वर्क्स तो इनके बहुत ही मेमोरेबल और रिमार्केबल वर्क्स हैं। बट पैराडाइज लॉस्ट की अगर बात की जाए तो पैराडाइज लॉस्ट की तो मतलब कोई भी कंपैरिजन ही नहीं है। फिर हम अगर हमारे यहाँ के कंटेक्स्ट की बात करें ना, हिंदी लिटरेचर की अगर बात करें, तो जो जगह यहाँ पर ये मानिए कि सूरदास जी की है, वो जगह John Milton की है इंग्लैंड के अंदर। एक तो बात यह है कि John Milton जो है ना बाय बर्थ ब्लाइंड नहीं थे, ये बाय बर्थ ब्लाइंड नहीं थे।
ये ब्लाइंड हुए कब? At the age of 44। 44 की एज के अंदर कहा जाता है कि कम्प्लीटली ब्लाइंड हो गए थे। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस एज के अंदर मिल्टन ने अपनी आंखों की रोशनी गंवा दी थी, तो इनकी जो एज थी वो थी 44। 44 की एज के अंदर इन्होंने अपनी आंखों की रोशनी गंवा दी थी। और आपको मालूम है कि मतलब जितने लोग हैं उतनी बातें, वो हाँ कहावत सुनी है ना आपने कि जितने लोग हैं उतनी बातें होती है। तो इनके बारे में ऐसा कहा जाता है कि एक्सेसिव राइटिंग की वजह से इन्होंने अपनी जो है आईसाइट जो है वो गंवा दी थी। मतलब एक्सेसिव राइटिंग रीज़न दिया है। कुछ लोगों ने बोला कि नहीं नहीं, एक्सेसिव राइटिंग की वजह नहीं थी, इनको हो गई थी एक बीमारी जिसे बोलते हैं ग्लूकोमा। ग्लूकोमा कुछ आंखों की प्रॉब्लम होती होगी शायद से, आई डोंट नो, लेकिन ग्लूकोमा बोलते हैं कि ग्लूकोमा की वजह से इन्होंने आईसाइट खो दी। कुछ लोग बोलते हैं कि रेटिनल डिटैचमेंट हो गया था। रेटिनल जो होता है, हमारी जो आइज में रेटिना होता है ना, उसकी डिटैचमेंट जब हो जाती है तो ऐसी कोई बीमारी होती है। मुझे, अ, मेडिकल का कुछ ऐसा पता नहीं है सच, लेकिन जो पढ़ा है उस हिसाब से मैं आपको बता रही हूँ कि रेटिनल डिटैचमेंट की का भी रीज़न माना जाता है कि इनके साथ ये दिक्कत हो गई। नहीं हुआ क्या था कि धीरे धीरे ना थोड़ा धुंधला दिखना स्टार्ट हुआ था, फिर धीरे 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 करके इनकी आंखों की रोशनी जो है वो बिल्कुल कम्प्लीटली चली गई। तो हिंदी के अंदर जो स्थान सूरदास जी का है, हाँ, उनका कंपैरिजन जो है वो John Milton के साथ में किया जाता है। सूरदास जी की तुलना जो है वो John Milton के साथ की जाती है, जबकि सूरदास जी मतलब एक अलग शख्सियत थे, John Milton एक अलग शख्सियत थे। लेकिन, अ, जैसे कि ये भी ब्लाइंड थे ना, ये तो जन्म से ही कहते हैं कि जन्म से ही अंधे हुए थे, लेकिन फिर भी कवि थे और बहुत ही जाने माने कवि, मतलब ऐसे कवि कि जिनका साहित्य के अंदर बहुत बड़ा योगदान है। वही सेम कहानी John Milton की रही है कि इन्होंने अपनी आंखें बाद में गंवाई, अपनी रोशनी बाद में गंवाई आंखों की, लेकिन बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए ये कवि, बहुत पॉपुलर बने। तो शायद इस वजह से इनको मतलब सूरदास के साथ में कंपेयर कर दिया जाता है। तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस जो हैं John Milton के बारे में पूछ लिए जाते हैं। अच्छा, ये तो हो गई उनकी blindness के बारे में बात। अब हम एक बार एक चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं। John Milton को ना एज ए प्यूरिटन पोइट भी डिस्कस किया जाता है। कई बार कहा जाता है कि John Milton जो है वो प्यूरिटन पोइट थे या प्यूरिटन पोइट के रूप में भी जाने जाते हैं। कुछ भी पूछता है एग्जामिनर, मतलब एग्जामिनर इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट है तो वो पूछ सकता है आपसे प्यूरिटन पोइट कैसे। भाई प्यूरिटन पोइट इस वजह से क्योंकि John Milton जो थे ना वो मतलब इनकी राइटिंग्स के अंदर आपको देखने को मिलेगा कि ये ना रिलीजन को, हाँ धर्म को, भगवान को, मतलब ऐसा मानकर चलते हैं कि भगवान ने अगर कुछ किया है, कुछ भी किया है इंसान के साथ, तो वो रेलेवेंट है, मतलब भगवान की इच्छा को ना ये रेलेवेंट मान के चलते हैं। ऐसा कहा जाता है कि इंग्लैंड के अंदर क्या हुआ था कि चर्च के अंदर कुछ वाद विवाद हो गए थे, चर्च में, अ, कुछ आपस के अंदर डिस्प्यूट हो गए थे, कुछ रूल रेगुलेशन वगैरह को लेकर, कुछ धर्म संस्कारों को लेकर। तो John Milton उन लोगों में शामिल थे जो उन, अ, सारे रीति रिवाजों को, सारे जो धर्म थे, जो कल्चर थे, जो उनको बदलना नहीं चाहते थे। यानी स्ट्रिक्ट लोग होते हैं ना, जो स्ट्रिक्ट होते हैं, जो मतलब धर्म के प्रति काफ़ी स्ट्रिक्ट होते हैं, जो उन लोगों के अंदर ये शामिल थे।
तो प्यूरिटन एक तरह से ही समझ लो आपकी प्यूरिटन जो है ना वो एक लहर थी, हाँ, ऐसे लोगों की जो धर्म को और इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा मान्यता देते हैं, जैसे कट्टर बोल देते हैं ना ऐसे लोग। तो John Milton जो है उन लोगों को बहुत ज़्यादा मतलब एक तरह से ये समझ लीजिए कि डिफेंड किया करते थे कि हाँ ये सही कह रहे हैं कि भगवान जो करते हैं वो अच्छा करते हैं, भगवान इंसान के साथ में। जैसे पैराडाइज लॉस्ट के अंदर ना इन्होंने बताया भी है ये चीज़ें ना, जब हम पैराडाइज लॉस्ट पढ़ेंगे ना तब हम आपको Puritan as a Puritan poet जो है वो सारी एक एक स्टेप आपको डिस्कस करके इसको क्लियर करेंगे, ठीक है। तो चलिए हम देखो ये जो है आपके लिए इसलिए एक इमेज तैयार की थी कि इसमें ना ये दिखाया गया कि यहाँ पे John Milton जो है ना वो कम्प्लीटली ब्लाइंड हो चुके थे, लेकिन फिर भी इन्होंने अपना राइटिंग का वर्क नहीं छोड़ा था। ये क्या करते थे, ये डिक्टेट करते थे और इनके फ्रेंड और इनकी जो बेटियां होती थी वो लिखने का काम किया करते थे। यानी बहुत ही डेडिकेटेड कवि रहे हैं, ये डेडिकेटेड राइटर रहे हैं। अब हम बात कर लेते हैं हमारी पोम की, क्योंकि John Milton के बारे में जितना हमने पढ़ लिया, जितना हमने समझ लिया, बस यहीं तक पूछा जाता है और बहुत ज़्यादा है ना ग्रेजुएशन के स्टूडेंट से नहीं पूछा जाता। और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर बात की जाए तो भी मिल्टन से रिलेटेड यही पूछे जाते हैं। इनके कुछ वेल नोन वर्क्स भी हैं, वो हम एक John Milton से आ, को मतलब डेडिकेट करते हुए एक वीडियो बनाएंगे, उसके अंदर पूरा डिस्कस करेंगे। पहले पोम के बारे में समझ लेते हैं क्योंकि हमें आज का जो अपना टॉपिक है उसको करना है। तो जो हमारी पोम है वो ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट लिए हुए हैं। यहाँ ऑटोबायोग्राफिकल पोम क्यों है हम डिस्कस कर ही चुके हैं। क्यों? इस वजह से क्योंकि मिल्टन क्यों है, मिल्टन खुद जो है वो ब्लाइंड हो गए थे। हाँ, और यहाँ पर भी जो हमारी पोम है वो है भी किस चीज़ पे, On his blindness. हाँ, तो यहाँ पे ना मिल्टन जो है वो किसी और ब्लाइंड व्यक्ति की बात नहीं कर रहा है, वो यहाँ पर खुद की ही बात कर रहा है कि जब वो ब्लाइंड हो गए थे तो उन्होंने कैसा फील किया, उनको कैसा महसूस हो रहा था, ठीक है। तो ये पोम जो है वो कैसी है, ये ऑटोबायोग्राफिकल पोम है। ओके, थीम देख लेते हैं। थीम सेम है क्या कि On his blindness जो है इसके अंदर मिल्टन जो है वो पर्सनल लॉस की बात कर रहा है। उसने अपनी आंखें गंवा दी, लेकिन भगवान में उसका पूरा विश्वास है। वो अपनी मिडल एज के अंदर ही अंधा हो गया था। हाँ, तो यहाँ पर जब वो अंधा हो जाता है ना तब की वो बात बताता है कि अंधे हो जाने के बाद में उसको कैसा महसूस होता है, क्योंकि कहीं उसने सोचा था कि वो बहुत लंबा जीने वाला है और सिर्फ चवालीस साल की उम्र कुछ भी नहीं होती। हाँ, बहुत मतलब एक तरह से समझ लीजिए आपकी एक ऐसा टाइम होता है 44 की एज का कि इंसान बहुत कुछ करना चाहता है उस एज के अंदर। मतलब, अभी जब तक वो 55 के आसपास नहीं पहुंच जाता तब तक उसके अंदर रहता है जोश कि मैं कुछ अच्छा करूं, नया करूं। तो मिल्टन जबकि थे ही मतलब बहुत ज़्यादा बुद्धिमान भी कहो आपकी, एकदम शब्दों के मतलब ज्ञानी थे वो। ये चाहते थे कि मैं बहुत अच्छा अच्छा कुछ वर्क करूं, कुछ अच्छा लिखूं। और पैराडाइज लॉस्ट जो है इनके दिमाग में बहुत पहले से चल रही थी। पैराडाइज लॉस्ट कहीं ना कहीं इनके माइंड में बहुत पहले से चल रही थी, लेकिन इन्होंने क्या किया, इन्होंने अपनी आंखें गंवा दी, रोशनी गंवा दी। तो इनके दिल में ना एक मलाल सा रह गया कि पता नहीं मैं इस वर्क को कंप्लीट कर पाऊंगा कि नहीं, भगवान ने मुझे जो टैलेंट दिया है राइटिंग का वो मैं पूरा कर पाऊंगा कि नहीं। तो ये जो उनकी दुविधा है ना, ये जो उनकी परेशानियां हैं, वो हमें इस सोनेट में देखने को मिलेगी। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं स्टाइल की। पोम की जो स्टाइल है वो क्या है, सोनेट स्टाइल है। मीन सोनेट है, 14 लाइंस की पोम है, सिर्फ 14 लाइन में है। और पोम जो है 14 लाइन की होते हुए एक स्पेसिफिक राइम स्कीम को फॉलो करती है, वो पेट्रार्कन राइम स्कीम है। और इस पेट्रार्कन राइम स्कीम को हम बिल्कुल लास्ट में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो पर लास्ट तक मेरे साथ बने रहना ताकि राइम स्कीम भी आप अच्छे से समझ पाओ। ये हो गया हमारा स्टाइल कि हमारी जो पोम है किस स्टाइल से लिखी है। देन इस पोम से हमें एक मैसेज भी मिलता है, वो ये मिलता है कि भगवान जो है, अब देखिए यहाँ पे आपको एज ए प्यूरिटन पोइट होने की उनकी एक झलक मिलेगी। वो कहते हैं कि भगवान जो है ना, भगवान के लिए ये ज़रूरी नहीं है, भगवान ये नहीं चाहते कि आप हार्ड वर्क करो, हाँ आप कुछ काम करो तो ही आप भगवान के प्रति समर्पित हैं। अगर आप भगवान में विश्वास रखते हैं और बिल्कुल शांति से बैठकर भगवान के हर एक आदेश का पालन करते हैं, यानी भगवान जैसा कहते हैं, भगवान ने जैसे कहने का मतलब ये है कि ऐसा तो है नहीं कि भगवान खुद मुंह से बोलते हैं, लेकिन क्रिश्चियनिटी के अंदर ऐसा कहा गया है कि गॉड ने हमारे लिए कुछ रूल रेगुलेशंस बनाए हैं जिनको हमें फॉलो करना चाहिए। वो रूल रेगुलेशंस जो है वो पैराडाइज लॉस्ट के अंदर भी हमें देखने को मिलते हैं। कहते हैं कि भगवान ने कुछ रूल रेगुलेशंस वगैरह बनाए हैं कि हमें ये काम करने चाहिए और ये काम नहीं करने चाहिए, तो हमें वो चीज़ें फॉलो करनी चाहिए शांति से। अगर हम ऐसा भी करते हैं ना तो भी हम अच्छे इंसान हैं, हम मतलब भगवान के काबिल हैं। तो ये हमारी पोम का ना एक असेंस हो गया एक तरह से समझिए। अब चलते हैं line by line एक्सप्लेनेशन की तरफ, लेकिन प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मोटिवेशन मिल जाए। चलिए line by line एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं। पहली जो हमारी लाइन है वो क्या है देखिए, When I consider how my light is spent. अब आपको साथ के साथ वर्ड मीनिंग भी मिलेंगे, साथ के साथ आपको एक्सप्लेनेशन भी मिलेगी, और चाहिए भी क्या हमें, सब कुछ एकदम क्लियर है। लेकिन फिर भी आपको सुनना है ध्यान से, क्योंकि वर्ड्स जो है ना वो दिखते कुछ है, मतलब कुछ और निकलता है, क्योंकि कवि है भाई, ये तो कवि है, और कवि अपनी कविता के अंदर कौन से भाव में लिख रहा है वो तो डिपेंड करता है ना उसके मूड पे, पढ़ने वाले के मूड पे भी और उस लिखने वाले के मूड पे भी। तो हमें इसको बहुत अच्छे से समझना है। अब दिमाग में एक चीज़ लेकर चलना, इस सोनेट को समझते समय एक चीज़ लेके चलनी है कि मिल्टन जो है वो ब्लाइंड हो चुके हैं, वो एज ए ब्लाइंड मैन यहाँ पर बात करेंगे मिल्टन, ठीक है। और कैसे बात करेंगे, आई यूज करते हुए। ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट आ गया ना, जैसा हमने वेरी फर्स्ट में बात करी था, माई, हम्म, ऑटोबायोग्राफिकल एलिमेंट आ गया, आई हो गया, माई हो गया, है ना। तो ये चीज आप ध्यान में रखना कि मिल्टन खुद हैं, ब्लाइंड हो चुके हैं, खुद की बात कर रहे हैं, इसलिए आई और माई का यूज कर रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। When I consider how my light is spent, or half my days in this dark world and wide. और का मतलब होता है बिफोर।
वाइड का मतलब हो गया लार्ज, वर्ल्ड यानी संसार, आप जानते ही हैं। अब देखिए, when I consider how my light spent, कि जब मैं ये बात सोचा कि मैंने अपनी जो रोशनी है, लाइट यानी आई साइट, हाँ, जब मैंने अपनी आई साइट जो है वो गंवा दी, यानी आंखों की रोशनी जब मैंने गंवा दी, तो मैंने विचार किया कि मैंने अपना आधा जीवन तो निकाल दिया, अब आगे के आधे जीवन में मैं क्या करने वाला हूँ। मतलब आधा जीवन तो मेरा निकल चुका है, अब आधा जो जीवन है वो इस गहरे काले संसार के अंदर, जो कि बहुत बड़ा संसार है, उसके अंदर मुझे निकालना है। अब मैं क्या करूँगा? यहाँ आप मिल्टन की दुविधा को समझो। मिल्टन जो है वो क्या है, वो बहुत ही टैलेंटेड राइटर है। मीन्स भगवान ने उसको टैलेंट दिया है, टैलेंट दिया है राइटिंग का, उसको ब्लेसिंग दी है कि बेटा तू बहुत अच्छा राइटर है, तू मेरा मैसेज जो है वो दुनिया तक पहुंचा सकता है, ठीक है। तो वो एक टैलेंटेड राइटर है और वो अपनी फीलिंग्स जो हैं वो सब तक पहुंचाना चाहते हैं, क्योंकि ये एक प्यूरिटन पोइट है। इनका मतलब लोगों को एंटरटेन करने का नहीं है, इनका मतलब है अपने राइटिंग्स के थ्रू लोगों को कुछ अच्छा मैसेज देना। तो वो अपने राइटिंग्स के थ्रू ना मैसेज देना चाहते हैं पूरी सोसाइटी को, पूरे वर्ल्ड को। लेकिन हो क्या गया, at the age of 44 he was completely blind. 44 साल की उम्र में तो वो कंप्लीटली ब्लाइंड हो चुके थे। तो अब यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर भाई उनको क्या हो गई, मायूसी हो गई कि मेरे तो अभी आधी ही उम्र निकली है और इस आधी उम्र के अंदर ही मैंने तो अपनी आंखें गंवा दी, अब पूरा काला संसार मेरे सामने पड़ा है, अभी तो, अभी तो सिर्फ आधा ही खत्म हुआ है, आधा, आधी अंधेरी दुनिया तो अभी बच रही है। आगे देखिए, and that one talent, and one talent, which talent, the talent of writing. यहाँ पे राइटिंग के टैलेंट को डिस्कस किया गया है। कौन सा टैलेंट है हमारे राइटर के पास में? राइटिंग का टैलेंट है, which is death to hide. Death to hide का मतलब क्या है? जब किसी टैलेंटेड इंसान के पास में जो टैलेंट होता है वो उसे यूज ना कर पाए तो उसकी मनोदशा क्या होगी? उसकी मनोदशा बिल्कुल ऐसे हो जाएगी जैसे वो डेड है, बिल्कुल डेड हो गया वो, उसकी डेथ हो चुकी है, हुँ? उसमें जीवन नहीं बचा है। तो ये कह रहा है कि मेरा जो टैलेंट था राइटिंग का, क्या वो अब ख़त्म हो जाएगा? मतलब मैं मर जाऊंगा, यानी मेरी, मेरा जो एग्जिस्टेंस है वो ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि John Milton का एग्जिस्टेंस जो है वो उसकी राइटिंग थी, वो लिखा करते थे। जैसा हमने वेरी स्टार्टिंग में भी आपके साथ डिस्कस किया था कि कॉमनवेल्थ का टाइम चल रहा था, जब भी वो क्या थे, सिविल सर्वेंट थे, और एज ए सिविल सर्वेंट वो क्या किया करते थे, लेटर राइटिंग्स किया करते थे, लेटर लिखा करते थे सरकार का। सरकार को जब जवाब देना होता था दूसरे किसी और कंट्री के, अ, सवालों का, तो मिल्टन वो काम किया करते थे। यानी राइटिंग का काम इन्होंने अपने जीवन में बहुत ज़्यादा किया है। ये कह रहे हैं कि जब अब मुझे दिखेगा ही नहीं तो मैं लिखूंगा कैसे, और अगर मैं लिख नहीं पाऊंगा तो मेरा ये टैलेंट तो ख़त्म ही हो गया, और अगर मेरा टैलेंट ख़त्म हो गया तो क्या मैं भी ख़त्म हो गया? ठीक है, ये कहना चाह रहे हैं कि मैंने इतना ज़्यादा जो सोचा था कि मैं पता नहीं क्या-क्या करूँगा, मतलब इस टैलेंट के साथ मैं पूरी दुनिया की सेवा करूँगा, क्या वो अब नहीं हो पाएगा। आगे चलिए, Loss with me useless though my soul more bent. अब मुझे लगता है कि ये सब कुछ तो यूजलेस हो गया, कि अब उसको ऐसा लग रहा है कि जो टैलेंट उसे मिला था ना, भगवान ने जो टैलेंट उसे दिया था, कि भगवान ने कहा था कि बेटा तू राइटिंग कर, तू लिख और लिख कर मेरा मैसेज जो है वो दुनिया तक कन्वे कर। मैं तो बोल नहीं सकता लेकिन तू बोल सकता है, तू बोल सकता है, तुझे नॉलेज मैंने दी है, तुझे राइटिंग की स्किल मैंने दी है, तू मेरे मैसेज जो है वो पूरी दुनिया तक पहुंचा। ये तो यूजलेस हो गया क्योंकि मैंने तो अपनी आंखें गंवा दी, अब तो मैं लिखूंगा कैसे। तो कह रहा है कि माई सोल मोर बेंट, कि अब मुझे ऐसा लगता है कि मैं, मेरी आत्मा जो है वो मतलब बिल्कुल एकदम से झुक गई है, मतलब मैं कैसे भगवान से नजरें मिलाऊंगा, मेरी आत्मा भी मतलब मुझे इस चीज़ के लिए धिक्कारेगी। आगे चले, I think it is clear ना। चलिए next stanza, to serve therewith my maker and present. Very nice line, my maker it means God, ठीक है, भगवान के लिए। ये कह रहे हैं मिल्टन कि टू सर्व यानी सेवा करना, सर्व का मतलब था सेवा करना। यहाँ भगवान ने जो उसको उपहार दिया था, जो टैलेंट दिया था, कौन सा टैलेंट दिया था? राइटिंग का टैलेंट दिया था। तो कह रहे हैं कि राइटिंग के टैलेंट के साथ मैं मेरे भगवान की सेवा कर सकता था, मैं मेरे भगवान की सेवा करना चाहता था। My true account lest he returning chide, कि उन्होंने मुझे ये टैलेंट दिया था, अगर मैं ऐसा नहीं कर पाया, my true account, my true account का मतलब है कि मैं उनकी जो एक्सपेक्टेशन से उन पे खरा नहीं उतर पाया, तो लीस्ट ऐसा ना हो कहीं कि जब मैं लौट कर उनके पास जाऊं तो वो मुझे डांटे। चाइड का मतलब होता है डांटना, धमकाना, स्कॉल्ड करना। हम्म, मिल्टन क्या कह रहे हैं, देखिए, एक बच्चे की तरह, एक बेबी की तरह समझिए आप, छोटे बेबी की तरह डर रहे हैं कि भगवान ने मुझे टैलेंट दिया था राइटिंग का, मैं अपनी आंखें गंवा देने की वजह से इसको कंप्लीट नहीं कर पा रहा हूँ, तो क्या कहीं ऐसा तो नहीं कि जब मैं लौट कर जाऊँगा उनके पास में तो वो मुझे इस चीज़ के लिए धमकाएं, डांटे, या शायद हो सकता है मुझे कभी माफ़ भी ना करें। देखिए तो क्या होता है, ये जो भाई डी ओ टी एस डथ है ना, इसका मतलब होता है डू। ये डू के लिए मीन्स एक आर्केइक लैंग्वेज है, ये आर्केइक वर्ड्स होते हैं ये, जिनके अंदर इस तरीके से यूज़ किया जाता है। जैसे शेक्सपियर ने भी तो यूज़ किया ना, दाई, दाऊ, दी, इस टाइप से, तो मिल्टन भी यूज़ करते हैं। ये डू है, ठीक है। Do God exact day labour light denied, do God exact. अब सवाल कर रहे हैं अपने आप से, खुद से ही सवाल कर रहे हैं, कह रहे हैं कि क्या भगवान जो है, जो ईश्वर है, जो प्रभु है, क्या सच में उनको हमसे मेहनत चाहिए? क्या भगवान हमसे सिर्फ इसलिए खुश होते हैं कि हम मेहनत करें? लाइट डिनाइट, और उस अवस्था में भी जब मैंने अपनी आंखों को खो दिया। यानी मिल्टन अपने आप से ही सवाल कर रहे हैं कि मैं अपने टैलेंट को खो चुका हूं, अब मैं राइटिंग का काम नहीं कर सकता, तो क्या मैं राइटिंग का काम नहीं कर सकता इस चीज़ के लिए भगवान मुझसे नाराज हो जाएंगे, जबकि मैंने मेरी आंखें गंवा दी।
भाई मैं मजबूर हूँ, मैं लिख नहीं सकता, आंखें मैं गंवा चुका हूँ, रोशनी मैं गंवा चुका हूँ मेरे आंखों की, मैं ये काम नहीं कर सकता। क्या भगवान सच में मतलब लेबर को इंपॉर्टेंस देते हैं, मतलब जो काम करते हैं भगवान को बस वही प्यारे होते हैं? तो फिर क्या जवाब मिलता है देखिए, I fondly ask but patience. अब यहाँ जो पेशेंस है ना, यानी जो मिल्टन का जो धैर्य है वो उसे जवाब देगा। यानी जो पेशेंस है ना वो यहाँ पे पर्सोनिफाई किया गया है, पर्सोनिफाइड है। It means patience serves as a comforting figure. यहाँ पे कंफर्ट देगा ये, ये इसे समझाएगा। क्या समझाएगा कि देखिए क्या कहता है धैर्य इससे, दैट मर्मर सून रिप्लाइज गॉड, फिर देखिए डथ आ गया, इसका मतलब होता है do, God do not need. फिर है ना एक मरमर मीन्स ऐसे बड़बड़ करना, बिल्कुल धीरे धीरे से एकदम, मतलब जिसमें वर्ड्स आपको अच्छे से सुनाई ना दे और बिल्कुल एकदम बस बड़बड़ाहट सी सुनाई दे, उसे कहते हैं murmur. That murmur soon replies, जल्दी ही एक बड़बड़ाहट सी जो है वो मुझे समझ में आती है, जो मुझे जवाब दे रही है। और ये जवाब कौन दे रहा है? पेशेंस दे रहा है। यानी पेशेंस जो है यहाँ पर्सोनिफाई किया गया है, जो उनका धैर्य है वो उनको जवाब दे रहा है। क्या कह रहा है कि भगवान को हमारे जो है इधर, अगली लाइन भी पढ़ लीजिए साथ के साथ क्योंकि कंप्लीट होगी इसी के साथ में, कि God do not need either man's work और his own gifts, कि भगवान को ना तो इंसान के काम से कोई मतलब है और ना ही उसके दिए हुए उपहारों से कोई मतलब है। यानी भगवान को इस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता कि इंसान कितना काम करता है या इंसान ने भगवान के लिए कुछ उपहार खरीदा, कोई उपहार दिया, भगवान को उस चीज़ से कोई फर्क नहीं पड़ता। Who best bear his mild yoke, they serve him best his state. क्या कहना चाह रहा है मिल्टन? मिल्टन का जो धैर्य है वो क्या कह रहा है, उसको क्या समझा रहा है? उसे कह रहा है कि हमें सिर्फ क्या करना है, हमें सिर्फ भगवान का, मीन्स यहाँ पर बियर का मतलब होता है सहन करना या मान लेना, अपना लेना। His mild yoke, mild yoke का मतलब होता है, माइल्ड यानी जेंटल, योक का मतलब होता है एक तरह से समझ लीजिए आप किसी के जब अधीन हो जाते हैं, यानी किसी के बिल्कुल एकदम आप सर्वेंट बन गए कि बस जो वो बोलेगा वो मैं करूँगा, दैट इज कॉल्ड योक। तो ये कह रहे हैं कि बस एकदम शांति से, बिल्कुल धैर्य के साथ, बिल्कुल नम्रता के साथ अगर कोई इंसान भगवान का दास बन जाए, उसके चरणों में समर्पित हो जाए, तो ऐसे लोग भी भगवान की सेवा कर सकते हैं और वो भी बेस्ट तरीके से। कहने का मतलब ये है कि खाली आप इसको ना इंडियन कंटेक्स्ट में समझो एक बार के लिए, ताकि आपका क्लियर हो। देखिए, जैसे कोई इंसान दिन रात सुबह शाम भगवान के मंदिर के सामने बैठा है और बस मंत्र जाप किए जा रहा है, पूजा किए जा रहा है, तो वो ही भक्ति नहीं होती है। समझ रहे हैं? भक्ति वो भी होती है जो इंसान शांति से आराम से बैठा है, किसी का बुरा नहीं सोच रहा, किसी का बुरा नहीं कर रहा। हाँ, ये काम भी अगर वो कर रहा है ना, तो समझो वो भगवान की पूजा ही कर रहा है। वो इस चीज़ को क्लियर करना चाहते हैं। यानी मिल्टन जो है, मिल्टन का जो इस समय जो पेशेंस है वो मिल्टन को समझा रहा है, क्योंकि मिल्टन का जो मन है वो दुविधा में है। मिल्टन ये सोच रहे हैं कि भगवान ने मुझे टैलेंट दिया था और इस टैलेंट को अब मैं यूज़ नहीं कर पाऊंगा। तो उनका जो धैर्य है ना वो उनको समझा रहा है कि भाई अगर शांति से बैठोगे, भगवान के आदेश का पालन करोगे, उन्हें अपना सब कुछ मान लोगे, तो वो भी उनकी सेवा ही है। I think it is clear. चलिए आगे चलते हैं अब। इज किंगली, कि भगवान क्या है? भगवान एक तरह से एक राजा की तरह है, और राजा की तरह हैं जिनके पास क्या है, जो क्या करते हैं, thousands at his bidding. Bidding का मतलब होता है कमांड देना, आदेश देना। कि भगवान एक राजा की तरह है और हजारों लोग, हजारों क्यों मैं कहती हूँ करोड़ों लोग, करोड़ों लोग जो है ना वो उनके आदेश का पालन करते हैं। ये भगवान ही तो सर्वे सर्वा है, भगवान जो चाहते हैं वही होता है। और जो इंसान भगवान की रजा में राजी हो जाता है वो इंसान वाकई में ही शांति से जी पाता है। तो यहाँ मिल्टन का धैर्य उसको यही समझाने की कोशिश कर रहा है कि कोई बात नहीं, आंखों की रोशनी अगर चली भी गई तो तुम फिर भी भगवान की सेवा कर सकते हो। कैसे कर सकते हो भाई? आंखों की रोशनी गई है लेकिन तुम अपने टैलेंट को यूज कर सकते हो। और उन्होंने ऐसा किया, कब कैसे किया? उन्होंने अपने टैलेंट को अपने फ्रेंड्स और अपनी बेटी के द्वारा लोगों तक पहुंचाया। यानी वो बोला करते थे और उनके दोस्त और उनकी बेटी जो है वो लिखा करते थे। और पैराडाइज लॉस्ट इसका सबसे ज़्यादा बड़ा और बेस्ट एग्जाम्पल, जो कि बहुत मेमोरेबल है। जो पैराडाइज लॉस्ट है वो पूरी कंप्लीट भी नहीं हुई थी और उनके साथ में ये सब ट्रेजेडी हुई। तो ये कहने का मतलब ये है कि यहाँ मिल्टन का जो धैर्य है वो उनको समझाता है, यानी मिल्टन को सांत्वना देता है और कहता है कि भगवान जो है वो एक राजा की तरह है और हजारों लोग उनके आदेश का पालन करते हैं। And post over land and ocean without rest, कि हमेशा भगवान का काम करने के लिए जो लोग व्यस्त रहते हैं, यानी जो धरती समझ लो आप, समुद्र समझ लो, बड़े-बड़े सागर समझ लो, बिना रेस्ट के काम करते रहते हैं, वो लोग भी भगवान की सेवा कर रहे हैं। और they also serve who only stand and wait. बहुत ही प्यारा सा फ्रेज है ये, क्रिश्चियनिटी के अंदर से, बाइबल के अंदर से उठाया हुआ है कि वो लोग जो खाली खड़े रहते हैं और इंतजार करते हैं अपनी बारी की, वो भी सेवा ही कर रहे हैं। समझ रहे हैं आप? यानी ये ज़रूरी नहीं है कि आप हाथ पैर हिलाकर ही किसी की सेवा कर सकते हैं, मदद कर सकते हैं। आप अगर भीड़ में हैं, हाँ, और धक्का मुक्का मार के और आप आगे चले गए और दर्शन करने के लिए भगवान का, तो मतलब आपको भगवान का आशीर्वाद मिल जाएगा, ये ज़रूरी नहीं होता। आप शांति से अगर अपनी जगह पर खड़े हैं और भीड़ को छटने का वेट कर रहे हैं कि आराम से धीरे से मैं इंतज़ार कर लेता हूँ, बाद में मैं दर्शन कर लूँगा, चाहे दर्शन करने के लिए भगवान के दरवाजे चाहे बंद ही हो जाए, लेकिन आपकी हाजिरी जो है वो भगवान के दरबार में लग जाती है। ये मिल्टन कह रहे हैं कि मिल्टन ये कह रहे हैं, अपनी लैंग्वेज में समझाना चाह रहे हैं, क्योंकि वो इंग्लैंड से बिलोंग करते थे, क्रिश्चियनिटी को मानते थे, तो क्रिश्चियनिटी की बातें ही करेंगे वो, बाइबल की बातें ही करेंगे कि बाइबल के अंदर भी ये लिखा है, क्रिश्चियनिटी के अंदर भी यही लिखा हुआ है कि क्रिश्चियंस जो हैं वो इस चीज़ को मानते हैं।
कि जो इंसान शांति से खड़ा होता है, इंतजार करता है, भगवान के आदेश का पालन करता है, वो भी भगवान का सच्चा सेवक ही होता है। तो हमें ये चीज़ नहीं सोचनी चाहिए। मिल्टन जो है वो अपने आप को सांत्वना देते हुए कहते हैं कि मुझे ये बात नहीं सोचनी चाहिए, भगवान की ये भी एक तरह से सेवा ही है। तो ये हो गई हमारी complete line by line explanation. Now the turn of rhyme scheme. अब राइम स्कीम देख लेते हैं एक बार, राइम स्कीम क्या है। राइम स्कीम देखने के लिए वही हमारा एक रूल है क्या, कि लाइन की पूरी स्टडी करो, अच्छे से समझो, लेकिन जो लास्ट वर्ड है उसके ऊपर थोड़ा सा जोर दो। लास्ट वर्ड को एक बार बोल कर देखो, स्पेंट है ना, फिर है वाइड, फिर है हाइड, फिर है बेंट। चार लाइनें मैंने क्यों पढ़ी हैं, ताकि आपको साउंड समझ में आए। देखिए spent, wide, hide, bent, same sound आपको नजर आएगा line first and line four में। तो लाइन फर्स्ट जो है इसको हम एज्यूम कर लेते हैं ए। अगर इसे हमने एज्यूम कर लिया ए, तो लाइन फोर भी ए ही हो गई क्योंकि सेम साउंड की है, स्पेंट, बेंट। अब है wide and hide, similar sound, so wide को अगर हम बी मानते हैं तो हाइड भी क्या हो गया, बी। चार लाइन का राइम स्कीम हमने निकाल लिया। ये जो बाकी का है ये आपके लिए, कमेंट करके मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि इसका राइम स्कीम क्या बनता है। तो ये था आज का वीडियो। अगर आपको पसंद आया लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.